दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए जेमडी न्यूज चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को ताकि आप देख पाएं लेटेस्ट न्यूज वीडियो सबसे पहले हेलो फूरा फल नंस कैसे हैं आप सभी मैं हूँ भरत सिंग और आप देख रहे हैं जेमडी न्यूज दोस्तो यदि आप अपने जीवन में मेनत करकर के ठक गए हैं लेकिन फिर भी आपको अपने मेनत का अपने जीवन में पूरा फल नहीं मिल पा रहा है या आप चाहते हैं कि आपके पास भी बहुत सारा पैसा आए और आपको अपने जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी का समना ना करना पड़े तो आप इस उपाई को जरूर करें दोस्तो इस उपाई को करने से आपकी हर परेशानिया हमेशा हमेशा के लिए खतम हो जाएगी दोस्तो आज हम जो आपको उपाई बताने जा रहे हैं वो उपाई बहुत ही आसान है तो चलिए शुरू करते हैं आज को उपाई दोस्तों आपको करना ये है कि आपको दो लोहे की कील लेनी है कील लेने के बाद आपको किसी भी हनुमान मंदिर में जाना है और फिर उन दोनों कीलों को आपने हनुमान जिंदूर वाली मूर्ति के आगे रख देना है उसके बाद आपको वहीं पर बैट कर हनुमान 40 का 11 बार पाठ करने है। उसके बाद आपने उन दोनों लोहे की कीलो पर थोड़ा सा हनुमान जी के चर्णों का सिंदूर लगा लेना है। उसके बाद उन दोनों कीलो को लेकर चुपचाप अपने घर पर आजाना है। जैसे ही आप घर पर आएंगे उसके बाद आपको उन दोनों कीलों को अपने मुख्य दरवाजे की दोनों साइड पर ठोक देना है दोस्तो इस उपाय को आप सुभे या फिर शाम को भी कर सकते हैं दोस्तो इस तरह सिंदूर लगे कील को मुख्य दर्वाजे पर ठोकने के बाद आप देखेंगे कि रात तो रात आपके घर की सारे नेगेटिव एनरजी खतम हो गई है और आपके घर में सकारतमक उर्जा आ चुकी होगी तो आपकी मेनत आपका साथ देगी आप जितनी भी मे मेनत करेंगे उसका फाल आपको जरूर मिलेगा तो दोस्तो उम्मीद करता हूँ यह उपाय बहुत ही आसान है आप करेंगे और अपनी किसमत को बदल लेंगे तो दोस्तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी यदि आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक क करें शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें